Welcome back, मैं JUGAL ARYA आप सभी का एक बार और हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। ये वीडियो की कड़ी हमारी प्री बोर्ड परीक्षा कक्षा 10वीं हिंदी के पेपर को मैं लेकर आया हूँ 2022 का, जो आपको ओपन बुक प्रणाली से देने हैं। ये वीडियो पर अंत तक बने रहें, इसमें मैं संपूर्ण प्रश्नों के सॉल्यूशन लेकर आया हूँ, सारे के सारे प्रश्न के उत्तर। अब इस वीडियो में मैं पहले वाले ऑब्जेक्टिव को पढ़ने वाला हूँ। पहले वाला ऑब्जेक्टिव है आपका भक्ति काल की समय सीमा कितनी है, तो बा वाला इसका सही रहेगा, संवत 1375 से संवत 1700 तक। रामचरितमानस की भाषा है, तो रामचरितमानस की भाषा अवधी भाषा है। रौद्र रस का स्थायी भाव क्या होगा, तो रौद्र रस का स्थायी भाव क्रोध होगा। नेताजी की मूर्ति लगवाई गई थी, किसके द्वारा नेताजी की मूर्ति लगवाई गई थी, तो वह हमारे नगर पालिका के द्वारा नेताजी की मूर्ति लगवाई गई थी। अब अगला देखते हैं, चिकित्सा में, चिकित्सालय में कौन सा समास है, समास विग्रह क्या होगा, चिकित्सा के लिए आलय। सांप निकलने पर, सांप निकलने पर डरकर भागने भोला आकर छिपे थे, कहाँ छिपे थे वो, घर के कमरे में, घर के कोने पर, पिताजी की गोद में या मैया के आंचल पर, तो ये आपका दा वाला ऑप्शन इसका सही रहेगा, मैया के आंचल में। अब हम रिक्त स्थान की पूर्ति करते हैं। विदा के समय माँ को अपनी बेटी खालिस्तान पूंजी प्रतीत हो रही है, तो ये अंतिम पूंजी प्रतीत हो रही है। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्म को क्या कहते हैं, तो काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्म को अलंकार कहते हैं। रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम खालिस्तान की परिभाषा है, तो आचार्य विश्वनाथ के अनुसार। आत्मकथा में लेखक खालिस्तान के जीवन का वर्णन करते हैं, तो स्वयं के जीवन का वर्णन करते हैं। यथाशक्ति में समास है, तो अव्ययभाव समास है। कभी-कभी खालिस्तान हमें कुश्ती भी लड़नी चाहिए, किसने कहा था, पिताजी ने। आगे बढ़ते हैं, हिरोशिमा में खालिस्तान है, तो हिरोशिमा जापान में स्थित है। अब आगे देखते हैं, हम जोड़ी की तरफ बढ़ते हैं, तो छाया मत छूना, तो छाया मत छूना की जोड़ी में आपका सही ऑप्शन रहेगा छाया मत छूना कहा जाएगा। ये कौन, किसने लिखा था, गिरजा कुमार माथुर ने, तो इसका चा वाला ऑप्शन सही रहेगा। तो मैं आपको जोड़ी मिलान कर देता हूँ। पृथ्वीराज रासो, पृथ्वीराज रासो एक महाकाव्य है। अगली वाली जोड़ी को देखते हैं, एक कहानी यहाँ भी, तो एक कहानी यहाँ भी किसने लिखा था, ये लिखा था मन्नू भंडारी ने। ईश्वर करे तुम पास हो जाओ, तो ये आपका है बिना मेहनत के लाभ प्राप्त करना, ये बता रहा है। नौ दो ग्यारह हो जाना, ये इच्छावाचक वाक्य है। माँ का आंचल, तो माँ के आंचल के लिए आएगा शिव पूजन सहाय, यह आपकी जोड़ी कवर कर दी। अब हम एक वाक्य एक शब्द में उत्तर देखते हैं, तो एक वाक्य एक शब्द में उत्तर है, विश्व के सकल जन कैसे रह रहे हैं, तो विश्व के सकल जन व्याकुल और बेचैन रह रहे हैं। तो मैं आपको लिख देता हूँ, इसमें आएगा व्याकुल और बेचैन, ये आपको इसका आंसर एक शब्द में उत्तर का रहेगा। अब अगला देखते हैं, तृप्त धरा का संकेत किस अर्थ, इसका अर्थ क्या है? तो तृप्त धरा का मतलब ये होता है, धरा मतलब होता है पृथ्वी, दुख से पीड़ित धरती। इसका उत्तर लिख देना आप एक शब्द में उत्तर, दुख से पीड़ित मतलब दुख में पीड़ित है हमारी कौन? धरा। धरा मतलब धरती या पृथ्वी, ऐसा भी लिख सकते हैं। तो यहाँ धरती आप लिख देना। अब आगे देखते हैं, वर्ण मात्रा यति आदि के नियोजित शब्द रचना को क्या कहते हैं? तो वर्ण मात्रा यति के नियोजित आदि शब्द रचना को हम छंद कहते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं, चौपाई छंद में कुल कितनी मात्राएं होती है? तो चौपाई छंद में लगभग सोलह मात्राएं कुल होती है। नेताजी की मूर्ति कितनी ऊंची है? ये आपकी बुक का है, आप स्वयं ही इसको खोजें। उपासना करने वाले को कह सकते हैं उपासक, उपासना करने वाले को उपासक कहा जाता है। हिंदी का पहला आंचलिक उपन्यास कौन सा है माना गया है? तो ये माना गया है आपका हिंदी साहित्य का पहला उपन्यास परीक्षा गुरु, यह आपका हिंदी साहित्य का पहला उपन्यास है। अब सत्य सत्य की बात करते हैं। राजा का धर्म है कि प्रजा को ना सताएं, तो ये आपका सत्य है कि, और खंड काव्य मुक्तक काव्य का एक भेद होता है, तो ये आपका असत्य है। कहानी उपन्यास की अपेक्षा छोटी होती है, ये आपका सत्य है। प्राचीन भारत में स्त्रियों की अत्यंत दुविध दशा थी, तो ये भी आपका असत्य रहेगा। फिर सिद्धार्थ स्वस्थ है, यह विविधवाचक है, सत्य है। तारकेश्वर नाथ भोलेनाथ का एक नाम था, सत्य। अब हम इन क्वेश्चनों को देख लेते हैं, ये आप क्वेश्चन देख लें। इन क्वेश्चन के मैं उत्तर आपको नीचे इस वीडियो के अंत तक आप बने रहें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इस प्रकार आगे आने वाले प्रश्न पत्र का भी मैं संपूर्ण सॉल्यूशन आपको लाता रहूँगा, इसलिए ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। अब इन प्रश्नों के उत्तर मैं आपको प्रोवाइड कर देता हूँ कि यहाँ पर निबंध एप्लीकेशन, तो ये यहाँ पर मैंने वहाँ पर आपको ऑप्शन समझा दिए हैं और यहाँ पर कॉपी में आपको इस प्रकार से लिखने हैं, ये यहाँ पर लिखे हुए हैं। इस आप इनके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर आप इनके स्क्रीनशॉट लेकर या वीडियो को रोककर भी देख सकते हैं। ये दूसरे वाले जो आपके ऑब्जेक्टिव हैं उनके आंसर हैं, ये आंसर आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप देखें और ध्यान से इनको आपकी कॉपी में लिखें। जोड़ी बना लें, जोड़ी यहाँ पर अधूरी लिखी हुई मैंने वहाँ पर ऊपर आपको पूरी की पूरी जोड़ी बनाकर समझा दी है। अब इसके बाद चौथा वाला प्रश्न देखते हैं। चौथे वाले प्रश्न जो एक शब्द में उत्तर है ये पूरे लिखे हुए उत्तर, एक मूर्ति वाला छूटा हुआ है तो मूर्ति वाला आप स्वयं देखें नेताजी का। आप सत्य सत्य की बात करते हैं तो ये सत्य सत्य आपके हमने लिख दिए हैं। अब यहाँ पर जो छठे प्रश्न में विशेषताएं थी छायावाद की वो लिख दी है। सातवें वाले प्रश्न का उत्तर लिख दिया हमने। साहित्य के स्थान का ये आप नोट डाउन करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमें भी इसी प्रकार से आप आपके एक लाइक से हमारा भी मोटिवेशन बना रहेगा और हम आपके लिए और इस प्रकार के अनेक वीडियो बनाते रहेंगे। यह आठवां वाला क्वेश्चन संपूर्ण हल के साथ, ये नौवां वाला क्वेश्चन, यहाँ पर आप देखते हैं ये दसवां वाला क्वेश्चन, दसवां वाले क्वेश्चन का आंसर आपका फिर ये ग्यारहवें वाले क्वेश्चन, जो उपन्यास के नाम और उपन्यास के लेखकों के नाम भी हमने लिख दिए हैं। बारहवें वाले क्वेश्चन में विशेषताएं लिख दी हमने दो। फिर तेरहवें वाले क्वेश्चन में इनके जो निम्न स्वरूप प्रकट हुए हैं वो कौन कौन से, वेशभूषा, गृहस्थ जीवन, है ना, ये सारे के सारे। अब चौथा चौदहवा वाला क्वेश्चन जो उसके अथवा वाला क्वेश्चन है उसका आंसर आपका दिया है, ठीक है। यहाँ पर समास की परिभाषा और समास का एक उदाहरण भी दे दिया। पंद्रहवा वाला प्रश्न, पंद्रह वाले प्रश्न में दो जो दो पॉइंट है वो हमने लिख दिए। अब सोलहवें वाले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो संचाई भाव के जो बारे में लिखना था वो हमने लिख दिया। ये स्क्रीनशॉट लें या वीडियो को आप पॉज करके भी देख सकते हैं। तो अगले वाले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आपके मुहावरे के बारे में बताया है कि मुहावरे और लोकोक्ति में अंतर, तो एक तरफ मुहावरा लिखें, एक तरफ लोकोक्ति, और एक टेबल बना लें और सत्रह वाले क्वेश्चन को आप अथवा वाला है इसको लिख लें। फिर अट्ठारहवें वाले क्वेश्चन में यहाँ पर आपको गद्य पद्य पढ़ना था, उसके आंसर देने थे, तो यहाँ पर हमने आंसर आपको लिख दिए हैं, ये आंसर आप नोट डाउन कर लें। फिर बीसवां वाले क्वेश्चन, उन्नीसवां स्वयं आपकी स्वेच्छा से लिखे, क्योंकि उसमें संवाद दिया था, तो संवाद आप आपके स्वयं पात्र के अनुसार ही लिख सकते हैं। फिर बीसवां लिख लिया। इसके बाद हम इक्कीसवां देखते हैं। प्रस्तुत पद्यांश से हमारी पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो से स्त्री के बारे में विरोध जो किया गया है उनके अनुसार लिखा गया है। इसकी व्याख्या हमने संदर्भ प्रसंग व्याख्या सहित इसका आंसर प्रोवाइड आपको किया है। अब अगला वाला देखते हैं। अगला वाला जो बाईसवां क्वेश्चन है, इसमें आपकी मार्कशीट जो है द्वितीय प्रति की, उस मार्कशीट के बारे में लिखना है। जैसे इसमें मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। यदि आपको लिखना है कि हमने उस सन में पास की, तो वह यहाँ पर आप सन चेंज कर सकते हैं, बैंक ऑर्डर, मनी ऑर्डर और या आपके अनुक्रमांक नंबर, ये तो हमने सैंपल के रूप में आपको बता दी। एप्लीकेशन चाहे तो ऐसे भी लिख सकते हैं और अपने अनुसार भी जमा कर लिख सकते हैं, आपका स्वयं का नाम जो भी आपको एग्जाम में दे वो। आप निबंध लेख की बात करें तो पर्यावरण प्रदूषण की जो इसकी प्रस्तावना है या निबंध लेख में हमने अंतिम क्वेश्चन है आपका सातवां वाला, और निबंध लेख को भी आपको प्रोवाइड किया हुआ है। अब इसके बाद पर्यावरण प्रदूषण, बढ़ता हुआ खतरा, हमारी लापरवाही, उपसंहार, ये हमने आपके लिए पर्यावरण प्रदूषण का संपूर्ण निबंध आपको तैयार करके बता दिया। यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। इसी प्रकार के वीडियो मैं बनाता रहूँगा और अगले वीडियो जो आपके मैथ्स और जो भी छूटे हुए हैं वो वीडियो में मैं जल्द से जल्द आपको लाने वाला हूँ। तो हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फॉरवर्ड करें ताकि आपके सभी के दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करें ताकि उनको भी वह लिख सके। जय हिंद साथियों, अगले वीडियो में जल्द हम मिलेंगे। Tata, bye bye.